सबको ओम शांति। आज हम अपने सभी छात्रों को इस मंगलमय प्रातः वेला में भक्तिमय और अपने भक्ति से भगवान को भी द्रवित करने वाले परम भक्त रैदास जी के विषय में उनकी कविताओं का अध्ययन करेंगे। और रैदास भक्तकालीन कवि हैं और वह बनारस के रहने वाले थे और उनकी जो कविताएं हैं वह बाह्य आडंबर और बड़ा श्रम व्यवस्था के विरोध में और भगवान की भक्ति से परम रस में ओतप्रोत हैं। तो ऐसे भक्त रैदास को हम सबका नमन। आइए उनका पहला पद देखते हैं, अब कैसे छूटे राम नाम रट लागी। अर्थात रैदास जी कहते हैं कि भगवान के राम की रट हमें लग गई है, परमात्मा हमारी आस्था जग गई है, तो वो अब छूट नहीं सकती। इसके लिए नाना प्रकार के वो उदाहरण प्रस्तुत करते हैं कि किस प्रकार से उनका मन परमात्मा में अनुरक्त हुआ है और कैसे वो छूट नहीं सकता। पहले देखिए, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी। वो कहते हैं कि जब चंदन को घिसा जाता है तो चंदन और पानी एक हो जाते हैं, तभी माथे पर तिलक लगता है, तभी वो अच्छा बनता है। तो ऐसे ही जैसे चंदन और पानी एक जैसे हो जाते हैं तो वह छूट नहीं सकते। और चंदन में दूसरी चीज़ है चंदन की सुगंध। जिस प्रकार से चंदन की सुगंध चंदन में व्याप्त रहती है उससे अलग नहीं होती, और उस चंदन को पानी में डालने से उसकी सुगंध पानी में भी आ जाती है, अलग नहीं हो सकती। उसी प्रकार से रैदास जी कहते हैं कि हम आपकी भक्ति से विरत नहीं हो सकते, अर्थात आप हमारे मन में सुगंध की तरह से समाये हैं, तो आप हे प्रभु आप हम आपको छोड़ नहीं सकते। जाकी अंग अंग बास समानी, बास माना तो सुगंध, तो पानी में भी और चंदन में भी दोनों में ही सुगंध व्याप्त है और सुगंध और चंदन को अलग नहीं किया जा सकता। वैसे ही कहते हैं कि हे प्रभु हम आप में हमारी इतनी आस्था हो गई कि अब अलग नहीं हो सकते। प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा। घन माने होता है बादल, और बन बन गए दोनों हो सकता है, जंगल भी दोनों चीज है। हम मोर, मोर का मतलब होता है कि मयूर पक्षी। तो मयूर पक्षी क्या होता है, जैसे ही उसने बादलों को देखा और घटा छाई तो तुरंत उसका मन नृत्य करने लगता है। तो वैसे ही परमात्मा को याद करते हुए, परमात्मा को अपनी दृष्टि में लाते ही रैदास जी का मन बहुत प्रसन्न हो जाता है। और जैसे चितवत चंद चकोरा, चकोर पक्षी चंद्रमा को एकटक देखता रहता है, वैसे अहर निस रात दिन एक टक अटल दृष्टि, अटल चेतना, अखंड चेतना का अखंड प्रवाह रैदास जी के मन में चलता रहता है। वो परमात्मा से कभी अलग नहीं होता है। परमात्मा हम सबके परम पिता हैं और एक परम पुत्र को हमेशा पिता की ही याद करती रहनी चाहिए ताकि वह अपने पिता से कभी अलग ना हो। प्रभु जी तुम दीपक हम बाती। वो कहते हैं कि हे प्रभु, जब दीपक तब तक जलता रहता है जब तक उसमें बाती रहती है, तो जब तक परमात्मा है, दीपक है, तब तक उसकी बाती है, और जब तक बाती है तब तक इस परमात्मा में अखंड लौ किसकी लगी हुई है? रैदास जी की लगी हुई है। और जाके ज्योति भरे दिन राती, उसकी ज्योति दिन रात हमेशा जलती रहती है, वैसे आत्म ज्योति हमेशा जलती रहती है। और वह आत्म ज्योति किसके प्रकाश से प्रकाशित है? परमात्मा के प्रकाश से प्रकाशित है। प्रभु जी तुम मोती हम धागा, जैसे मोतियों को एक धागा पिरोता है वैसे ही परमात्मा के सृष्टि में सारे लोग हैं और उस धागे के पिरोने की तरह से ही कवि का मन परमात्मा में लगा हुआ है। जैसे सोना ही मिला सुहागा, सोने में जब सुहागा मिलता है तो सोना और अच्छा हो जाता है, वैसे ही परमात्मा की भक्ति से रैदास जी चमक गए हैं। रैदास जी बहुत ही अच्छे हो गए। प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, और हे प्रभु आप हमारे स्वामी हम दास, ऐसी भक्ति करे रैदास। रैदास जी कहते हैं मैं ऐसी भक्ति कर रहा हूँ और आपको पा करके जैसे सोने में सुहागा और अच्छा हो जाता है, वैसे ही रैदास जैसे अशुद्ध लोग भी शुद्ध हो गए हैं। आपको बता दें कि रैदास जी पहले ज़माने के अछूत जात समझे वाली जात बिरादरी में पैदा हुए थे और वह परमात्मा के स्पर्श भक्ति से परम पूज्य हैं और बहुत सारे लोगों के भक्त कवियों में बहुत सारे भक्त कवियों ने उन्हें अपना गुरु माना है। तो ऐसे परम रैदास जी को हम सबका नमन और उनकी यह कविता आप सब में भक्ति भाव जागृत करे, हम सबके मन को पवित्र करे। हमें उम्मीद है कि इसमें कोई कठिन शब्द आपको नहीं लगा होगा और फिलहाल अगर ज़रा सा भी कोई समस्या आती है तो आप अवश्य कमेंट करें। अगला देखिए पद है, ऐसी लाल तुझ भी न कौन करे। कौन माने कौन करेगा, लाल मतलब होता है स्वामी परमात्मा के लिए आया है। हे प्रभु आपके बिना ऐसा कौन कर सकता है। जैसे गरीब निवाज गोसाई गुसाइयाँ मेरे मातु छत्र धरे। छत्र का मतलब होता है जैसे राजाओं राजा लोग जब चलते हैं तो उनके ऊपर एक छत्र छाता रहता है। पहले ज़माने में थोड़ा वो डेकोरेटर रहता था, तो वो सम्मान का प्रतीक है। तो कहते हैं कि रैदास के सिर पर भी ऐसा सम्मान का ताज उनके सिर पर रखा गया, यह परमात्मा की ही देन है। जाकी जो छोती जगत को लागे ता पर तू ही ढरे। छू छोती मतलब छू छुआपन। पहले ज़माने में जब छूत जाती हैं तो उनको लोग छूते नहीं थे और उनको छूने से ब्राह्मण लोग अपने को अपवित्र मानते थे। तो ऐसे अपवित्र बिरादरी में पैदा होकर के छोत जगत को लागे ता पर तू ही ढरे। ढरे का मतलब होता है कृपा करना, द्रवित हो जाना। तो परमात्मा के द्रवित होने से रैदास जी जैसे लोगों के माथे पर सम्मान का तिलक लग गया, सम्मान का टीका लग गया, सम्मान का छत्र लग गया। फिर क्या हो गया, नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद काहे तू न डरे।
ते न डरे। वो कहते हैं कि नीचों को भी ऊंच करना गोविंद परमात्मा का परम शुद्ध नाम है, जो हमारे इंद्रियों के स्वामी है। गाय इंद्रियों का प्रतीक है, उनका स्वामी गोविंद कहलाता है। तो ऐसे हम सबके स्वामी भगवान ही कृपा कर सकते हैं, जो अछूत को भी परम पवित्र बना सकते हैं। नामदेव जी नामदेव जी कबीर, नामदेव कबीर त्रिलोचन सधना सैन उतरे, ये भक्त काल के कवि हैं। नामदेव हैं, त्रिलोचन हैं और कबीर हैं, सा, साधना भी एक कवि हुए हैं, भक्त हुए हैं, और सेन, ये सब तर गए किसके? परमात्मा के आशीर्वाद से, परमात्मा की भक्ति से। कहे रविदास सुनो रे संतो, हर जूते सभय सरे। सभी सरे माने सभी परमात्मा की शरण में जाने से परम पवित्र और मुक्ति पा जाते हैं। इस सांसारिक भव बंधन से, कष्टों से दूर हो जाते हैं। तो उस परमात्मा को मेरा नमन है। तो यह रैदास जी के भक्त का भक्तिमय पद थे, जिनकी व्याख्या आपने सुना, और हमें पूरा उम्मीद है कि यह व्याख्या आपकी समझ में आई होगी। और कहीं भी कोई समस्या आती है तो कमेंट अवश्य करें और इस चैनल से जुड़े रहें, इसको सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें और परमात्मा से प्रार्थना करें कि वह हम सबको सद्बुद्धि दे। जिस प्रकार से रैदास जी परम पवित्र हो गए, वैसे ही हमारे शिष्यगण और गुरु दोनों ही परमात्मा के आशीर्वाद से परम पवित्र, ज्ञानी, धनवान, यशवान सब बने। मेरी शुभकामनाएं। शांति।